नमस्कार, मैं हर्षद तिवारी। अभय न्यूज के तेईस फरवरी बुधवार दोपहर के बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं अब तक की खास खबरें। पति से अलग रह रही महिला एक युवक के झांसे में आकर ज्यादती का शिकार हो गई। युवक उसे अच्छा जीवन देने का लालच देकर अपने घर ले आया। पहले उसने महिला से ज्यादती की, फिर अपने रिश्तेदारों को ज्यादती करने का पूरा मौका दिया। बीस दिन पहले इंदौर के हीरानगर में रहने वाली चालीस साल की महिला को नवाखेड़ा में रहने वाला राकेश उर्फ जट्टा प्रजापति अपने साथ ले आया था। उसने महिला को शादी का झांसा दिया था। पहले उसने महिला से दुष्कर्म किया, फिर राकेश का रिश्तेदार मोहन प्रजापति आया तो उसने भी महिला को अपनी हवस का शिकार बनाया। दोनों महिला को कमरे में बंद करके रखते थे। इस बीच राकेश का जीजा केवल उर्फ कल्लू ने भी महिला से ज्यादती की। महिला के लापता होने की रिपोर्ट परिजनों ने दर्ज कराई और तलाश शुरू की। महिला का भाई बहन को तलाशते हुए नवाखेड़ा पहुंचा तो उसे घटना की पूरी जानकारी मिली। पुलिस ने महिला की शिकायत पर आरोपियों के खिलाफ रेप का प्रकरण दर्ज कर लिया है। दरअसल महिला का बेटा राकेश का दोस्त है और इस वजह से उसका महिला के घर पर आना जाना था। इसी दौरान वह महिला को शादी का झांसा देकर उज्जैन ले आया और रेप की घटना को अंजाम दिया। Vikram university के नए सत्र से शुरू किए गए कोर्स विवादों में आ गए हैं। छात्र नेताओं ने बुधवार को इस मुद्दे पर कुलपति प्रोफेसर अखिलेश कुमार पांडे और कुल सचिव प्रशांत पौराणिक को घेरा और कोर्स को फर्जी करार दिया। छात्र नेता तो यह तक बोले कि आप अपने बच्चों को इन कोर्स में एडमिशन दिलवाइए।
तो रजिस्ट्रार जी और कुलपति जी, आप अपने बच्चों का इन कोर्सेज में एडमिशन करवाओ और यहाँ पढ़ाओ।
नहीं, नहीं,
आप मेरी और यहाँ मेरी बात तो सुनो सर कि ये कोर्सेज फर्जी नहीं है तो आपके बच्चों का एडमिशन कराओ या या सर किसी भी प्रोफेसर के बच्चों का एडमिशन कराओ।
जहाँ तक
और उनको मैंने सर मेरी बात मैंने नियम दिए सर, आप बात सुन लो।
भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन यानी एन एस यू आई के बैनर तले छात्र Vikram university का घेराव करने पहुंचे थे। छात्र नेताओं ने कोर्स के फर्जी होने के दस्तावेज पेश किए और कहा कि अगर ये कोर्स वास्तविक हैं तो आप अपने बच्चों का एडमिशन इन कोर्स में करवाइए। कुलपति और कुल सचिव कोर्स के वास्तविक होने की दलील देते रहे। छात्र नेता अपने तर्क रखते रहे। उन्होंने एल एल एम में हुए फर्जी प्रवेश का मामला भी उठाया। कुल सचिव डॉक्टर प्रशांत पौराणिक दुहाई देते रहे कि हम गलत कैसे कर सकते हैं। छात्र नेताओं ने ज्ञापन सौंपा और अवैध पाठ्यक्रमों को तत्काल बंद करने की मांग की। इसके साथ ही कुलपति, कुल सचिव और संबंधित समितियों के विरुद्ध एफ I R दर्ज कर कानूनी कार्यवाही करने की मांग भी की।
आज हमने विक्रम विश्वविद्यालय में जो फर्जी कोर्सेज कर चल रहे हैं, ऐसी कुलपति और रजिस्ट्रार की क्या मजबूरी थी जो फर्जी कोर्सेज चालू किया गया। हम विश्वविद्यालय में कोर्सेज खोलने के विरोध में नहीं है, पहले सुविधा तो जुटाए उसके बाद कोर्सेज चालू करें। जो कोर्सेज चलाए जा रहे हैं वो फर्जी है, निराधार है, ना तो उनकी यू जी सी से उनका एफिलिएशन हुआ है। इन्होंने अध्यादेश का खुला उल्लंघन करके कुलपति और रजिस्ट्रार द्वारा फर्जी तरीके से एमटेक और पीएचडी कराई जा रही है। जो प्राइवेट कॉलेजों को टीचरों से नॉन टीचिंग प्रोफेसरों को गाइड बनाया गया है। हम इसका खुला विरोध करते हैं। अगर कुलपति और रजिस्ट्रार में इनके द्वारा फर्जी कोर्सेज नहीं चलाए जा रहे हैं तो ये अपने पुत्रों के, अपने परिजनों के एडमिशन कराए और उन्हें यहाँ शिक्षा दिलाए। जब हम जानेंगे कि फर्जी कोर्सेज नहीं, यह इतना बड़ा घोटाला हो रहा है यहाँ उज्जैन में शिक्षा मंत्री की नाक के नीचे फर्जी तरीके से पीएचडी कराई जा रही है। इसका हम खुले तौर पे विरोध करते हैं। आगे अगर इन्होंने इन कोर्सेज को बंद नहीं किया तो इनके खिलाफ एफ I R कराई जाएगी।
देखिए, विद्या इन्होंने ज्ञापन दिया है, उसमें कुछ इनका कहना है कि फर्जी कोर्स चल रहे हैं। मैं चेक करवाऊंगा। वैसे मेरे नॉलेज में ऐसा कोई भी कोर्स विश्वविद्यालय ने शुरू नहीं किया जो फर्जी हो। मैं जो विद्यार्थी लोग इसमें एडमिशन लिए हैं, मैं उन विद्यार्थियों से चर्चा करूंगा। यदि उनको कोई समस्या है तो मैं कोर्स यदि गलत शुरू हो गए तो मैं बंद भी कर सकता हूं। लेकिन नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से ये विश्वविद्यालय बना है। यदि हम लोग नए कोर्स शुरू नहीं करेंगे तो ये विश्वविद्यालय कभी भी उस स्तर पे नहीं आ सकता है। जहाँ तक सुविधाओं की बात है, कोर्स शुरू होते हैं, सरकार की भी गाइडलाइन है कि पाँच साल सेल्फ फाइनेंस में चलेंगे कोर्स, उसके बाद व्यवस्थाएं होंगी। तो हम भी वही कोशिश कर रहे हैं कि पहले कोर्स शुरू कर दें जिनमें लगातार विद्यार्थियों का इंटेक बढ़ेगा, ऐसे कोर्सेज को हम लोग सारी सुविधाएं जुटाएंगे। और कुछ ऐसे कोर्स के बारे में विद्यार्थी लोग बोल रहे हैं कि फर्जी है, मैं उसको और भी दिखवा लूँगा। यदि हमारा विद्यार्थी बोलेगा तो मैं बंद कर दूंगा। एक दो पीएचडी के प्रॉब्लम है, उसको मैं जांच करवा रहा हूँ।
कमेड में रहने वाले एक छात्र को घर से बुलाकर ले गए तीन लोगों ने चाकू मारकर घायल कर दिया। वह अंगारेश्वर मंदिर रोड पर घायल हालत में मिला था। दरअसल कमेड में रहने वाला अठारह साल का रोहित पिता सुरेश मालवीय जीवाजीगंज स्कूल में पढ़ता है। भैरूगढ़ में रहने वाला सुमित मालवीय भी उसके साथ ही पढ़ता है। मंगलवार शाम रोहित ट्यूशन से लौटकर घर में बैठा था। इसी बीच उसे अज्ञात व्यक्ति बुलाने आया। रोहित उनके साथ चला गया। शाम करीब सात बजे वह अंगारेश्वर रोड पर घायल हालत में मिला। उसके सिर में चाकू के वार थे। रोहित के काका मुकेश ने बताया कि हमले का कारण पता नहीं चला है। दादू राम आश्रम के पास रोहित पर हमला बोला गया।
को हमारा भतीजा है, इसको घर से बुलाया गया और उसके बाद में ये दादूराम आश्रम के पास इसको हमला किया गया, चाकू से वार किया गया।
कब की घटना है? कौन लेकर गया था?
ये कल शाम को सात बजे की घटना है। इसको कोई अनजान व्यक्ति बुलाने आया था। वो भेरुगढ़ निवासी इसी के साथ में पढ़ने वाला शायद रोहित तो सुमित मालवीय है।
केंद्रीय भूतल परिवहन मंत्री नितिन गडकरी बुधवार को शहर आएंगे। वह उनके विभाग से जुड़ी छह हजार करोड़ से ज्यादा की योजनाओं का लोकार्पण करेंगे। इस दौरान सांसद अनिल फिरोजिया गडकरी के सामने कुछ मांगे रखने वाले हैं।
इसमें तीन बत्ती चौराहा से श्री महाकालेश्वर मंदिर तक फ्लाईओवर बनाने की मांग प्रमुख रहेगी। गडकरी केवल तीन घंटे के लिए शहर आएंगे। इस दौरान वह अटल अनुभूति पार्क और श्री महाकालेश्वर मंदिर में दर्शन करने जाएंगे। आगर रोड पर शिलान्यास कार्यक्रम में शामिल होते समय गडकरी के सामने सांसद कुछ मांग करेंगे। इसमें पीथमपुर उज्जैन से जावरा जाने वाली सड़क को भारतमाला परियोजना में शामिल, झालावाड़ उज्जैन सड़क को फोर लेन करने और तीन बत्ती चौराहे से महाकाल मंदिर तक फ्लाईओवर निर्माण की मांग की जाएगी। मकान निर्माण का काम करने गए दो मजदूरों की दीवार गिराने पर एक व्यक्ति और उसके दो बेटों ने जमकर धुनाई कर दी। घायल मजदूर को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दरअसल जयसिंहपुरा के रहने वाले विकास पिता भैरूलाल माली और इंदर पिता अंबाराम चौधरी मजदूरी करते हैं। जयसिंहपुरा में ही रहने वाला बंटी माली इन्हें अपने घर में चल रहे निर्माण कार्य के लिए काम कराने ले गया था। ये दोनों बंटी के मकान की दीवार गिरा रहे थे। इसी बीच बंटी का चाचा प्रहलाद बेटे जितेंद्र और राहुल के साथ आया और विकास और इंदर की धुनाई कर दी। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। नीलगंगा पुलिस जांच कर रही है। फिलहाल आरोपी गिरफ्त से बाहर है।
ये सुबह दस बजे की मंगलवार काम करने गया था मजदूरी, चादर दीवार तोड़ने। अब हमको नहीं मालूम कि ये उनका विवाद चल गया है और वो बोले आया दस सब्बल मार दी था पीछे ना से फेंक दिया, उधर चाकू मार दी जान पे, बस वो नदारता मार दिया पीछे।
क्या बोल रहे थे आप लोग किस तरीके से विवाद किया?
हाँ, हमको मालूम ही नहीं कि क्या विवाद है उनका। हम तो काम करने गए थे, हमको काम करने ले गए।
बबूल के हरे भरे पेड़ों को काटे जाने के मामले में दो दिन बाद भी रिपोर्ट दर्ज नहीं हो सकी है। फरियादी थाने के चक्कर लगा रहा है और पुलिस को पटवारी रिपोर्ट का इंतजार है। मामला चापाखेड़ा चौकी थाना खाचरोद के ग्राम धतूरिया का है। यहां रहने वाले विक्रम सिंह गुर्जर ने लिखित आवेदन खाचरोद पुलिस को दिया है, जिसमें बताया कि ग्राम धतूरिया में मेरे निजी स्वामित्व की भूमि सर्वे नंबर एक सौ चौरानवे पर लगे करीब पांच बबूल के पेड़ों को बीस फरवरी की रात गांव के ही प्रकाश सिंह गुर्जर, जगदीश, बालू सिंह पिता मांगू सिंह गुर्जर काट रहे थे। जब मैं गेहूं की फसल को पानी देने पहुंचा तो मुझे देखकर वह भाग निकले। इसकी सूचना डायल हंड्रेड को दी। इसके बाद इक्कीस फरवरी को खाचरोद थाने में शिकायत की। उन्होंने पूर्व में भी ऐसी घटना को अंजाम दिया था, लेकिन उस वक्त भी ठोस कार्रवाई नहीं हुई थी। टी आई रविंद्र यादव ने बताया कोई बड़ा मामला नहीं है, जवानों को भेजकर तस्दीक करवा ली है। पटवारी रिपोर्ट आने के बाद जांच कर कार्रवाई की जाएगी। वहीं पटवारी अजय परमार ने कहा पंचनामा बनाकर तहसीलदार को आज सौंपेंगे। इसके अलावा जहां बबूल के पेड़ काटे गए हैं वह हिस्सा फरियादी के हिस्से में है भी या नहीं, यह सीमांकन करवाने के बाद ही स्पष्ट होगा।
मामला यह है कि हमारे खेत पे जो पेड़ खड़े थे वो काट रहे थे तीन चार जने रात के तीन बजे, और हम जैसे गए पास में वो हमें देख के भाग गए।
अच्छा।
उनके पास कुल्हाड़ी भी थी और ये थी और दाव पास में, और हम खुद की जान बचा के घर पे आ गए।
अच्छा, कौन थे ये पेड़ काटने वाले?
ये थे मांगू सिंह, मांगू सिंह के लड़के, उनका नाम है पहले बड़ा लड़का बालू सिंह गुजर, फिर प्रकाश सिंह गुजर, फिर जगदीश सिंह गुजर।
अच्छा, क्या उद्देश्य क्या रहा इनका?
उद्देश्य ये रहा कि वो रात रात में आए और चोरी के हिसाब से काट के ले जा रहे थे पेड़, और हम चले गए तो हम उन पेड़ को ऐसे छोड़ के चले गए।
और अब खबरें दे दनादन। जबलपुर और ग्वालियर की घटना के बाद एस पी सत्येंद्र कुमार शुक्ल ने बैंक अफसरों के साथ मीटिंग की। इसमें अफसरों को समझाइश दी कि कोई भी संदिग्ध अगर आपकी बैंक के आसपास नजर आता है तो उसकी जानकारी तत्काल पुलिस को दें ताकि कोई अप्रिय घटना ना हो। प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में शिव महिमा कार्यक्रम के तहत शिव आरती कार्यक्रम रखा गया। सामूहिक आरती में शिवजी की महिमा का गान किया गया। कार्यक्रम में सैकड़ों लोग शामिल हुए। कार्यक्रम वेदनगर स्थित आश्रम में आयोजित किया जा रहा है। विक्रम विश्वविद्यालय द्वारा बुधवार सुबह संवाद में समाधान परिचर्चा का आयोजन विक्रम कीर्ति मंदिर में किया गया। विद्यार्थियों ने संवाद के माध्यम से अपनी समस्याएं बताईं, जिसका समाधान विश्वविद्यालय परिषद के सदस्यों ने किया।
उन सभी लोगों ने ये डिसाइड किया कि सीधे वो विद्यार्थियों से संवाद करेंगे और आज उसी दिशा में जो हमारे माननीय कार्यपरिषद सदस्यों ने उनसे सीधे संवाद की बात करी है। इससे कई तरीके के फ़ायदे होंगे कि विद्यार्थी खुल करके उनके सामने अपनी समस्याएं रखेगा, उन समस्याओं के माध्यम से विश्वविद्यालय में चर्चा करके उसको दूर करने में काफ़ी मदद मिलेगी।
तो आपने देखा हमारा बुलेटिन। आपको हमारा बुलेटिन कैसा लगा, इसका फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। कल फिर मिलेंगे नए बुलेटिन के साथ। नमस्कार।